पौष मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से पौष मास की पूर्णिमा तक शाकंभरी नवरात्रि मनाई जाती है। पौष मास की पूर्णिमा के दिन शाकंभरी जयंती मनाया जाता है। शाकंभरी नवरात्रि का आरंभ पौष मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी।
सात जनवरी 2025 दिन मंगलवार को है। शाकंभरी जयंती अर्थात शाकंभरी नवरात्रि का अंत होगा तेरह जनवरी 2025 दिन सोमवार को। शाकंभरी नवरात्रि की अष्टमी तिथि का प्रारंभ 6 जनवरी 2025 को शाम को छः बज के तेईस मिनट पर हो रहा है और अष्टमी तिथि की समाप्ति होगी 7 जनवरी 2025 को शाम को चार बज के छब्बीस मिनट पर। शाकंभरी जयंती, शाकंभरी पूर्णिमा मनाई जाएगी 13 जनवरी 2025 को। शाकंभरी पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ होगा 13 जनवरी 2025 को सुबह पाँच बज के तीन मिनट पर और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति होगी 14 जनवरी 2025 को सुबह तीन बज के छप्पन मिनट पर।
देवी शाकंभरी को देवी दुर्गा का अवतार माना जाता है। शाकंभरी नवरात्रि में देवी अन्नपूर्णा की साधना के साथ साथ दान पुण्य भी किए जाते हैं। शाकंभरी नवरात्रि को सिद्धि प्राप्ति और तंत्र साधना के लिए उपयुक्त माना जाता है। देवी शाकंभरी को दस महाविद्याओं में से एक माना जाता है। देवी शाकंभरी की श्रद्धा, भक्ति और विधि विधान के साथ साधना करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। पौष मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से देवी शाकंभरी के नवरात्रि का आरंभ होता है। पौष मास की पूर्णिमा के दिन देवी शाकंभरी के नवरात्रि पूर्ण होते हैं। पौष मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से देवी शाकंभरी की उपासना आरंभ करें। प्रातःकाल स्नान आदि नित्य क्रिया से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। पूजा स्थान पर दीपक जलाकर माता शाकंभरी की तस्वीर रखकर आवाहन करें। नौ दिन तक रात्रि को दुर्गा सप्तती सप्तशती का नित्य पाठ करें। 108 बार देवी शाकंभरी के मंत्र का जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: ओम ह्रीं श्रीं क्लीं भगवती अन्नपूर्णे नमः। देवी भागवत का पाठ या श्रवण करें। देवी को भोग में ताजे फल अर्पित करें। संभव हो तो शाकंभरी नवरात्रि के सभी दिन व्रत करें और फलाहार करें। शास्त्रों के अनुसार इस नवरात्रि में जरूरतमंदों को फल, सब्जी आदि दान करने से देवी शाकंभरी प्रसन्न होती हैं तथा जातक को महापुण्य की प्राप्ति होती है। सुखमय जीवन के लिए शाकंभरी नवरात्रि में देवी अन्नपूर्णा का हवन पूजन करें। देवी शाकंभरी का स्वरूप मार्कंडेय पुराण में देवी शाकंभरी के स्वरूप का वर्णन मिलता है। देवी शाकंभरी नील वर्ण है। उनके नेत्र भी नील कमल के समान प्रतीत होते हैं। देवी शाकंभरी कमल के फूल पर विराजमान है। उनके चार हाथ हैं। एक हाथ में कमल पुष्प, दूसरे हाथ में बाण, तीसरे हाथ में साग फल और चौथे हाथ में धनुष शोभित है। देवी शाकंभरी का मंत्र है ओम सर्व बाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्विता मनुष्यो मत्प्रसादेन भविष्यति न संशया। देवी शाकंभरी की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार हिरण्याक्ष के वंश में एक महादैत्य ने जन्म लिया। उसका नाम था दुर्गम। दुर्गमासुर ने कठोर तपस्या द्वारा परम पिता ब्रह्मा जी को प्रसन्न करके चारों वेदों को अपने अधीन कर लिया और साथ ही यज्ञ आदि से देवताओं को प्राप्त होने वाली शक्तियां और भाग भी अपने अधीन कर लिया। वेदों का असुर के अधीन होना एक बहुत विकट समस्या बन गई, जिसके कारण दैत्य शक्तिशाली होते जा रहे थे और देवताओं की शक्तियां क्षीण होने लगी। पूरी धरती दानवों के उत्पात से त्रस्त हो गई। साधु सन्यासी व ऋषि मुनियों का जीवन मुश्किल हो गया। धरती पर अनाचार बढ़ रहा था। धरती पाप के बोझ से दबी जा रही थी। धरती पर धर्म कर्म बिल्कुल रुक गया था। इस कारण वर्षों तक धरती पर वर्षा नहीं हुई। सभी तरफ अकाल, सूखा और भुखमरी फैल गई। धरती की ऐसी अवस्था देखकर ऋषि मुनियों और देवताओं ने मिलकर देवी आदि शक्ति का आह्वान किया। अपने भक्तों के आह्वान पर देवी प्रकट हुई। उन्होंने जब पृथ्वी की ऐसी दुर्दशा देखी तो उनके नेत्र से आंसू निकलने लगे। देवी ने तब शाकंभरी अवतार लिया। उनके सौ नेत्र थे और उनके नेत्र से आंसुओं की बारिश होने लगी। देवी के नेत्रों से होने वाली बारिश से धरती का सूखा समाप्त हो गया। देवी ने अपने शरीर के अंगों से फल, वनस्पति आदि प्रकट किए, जिससे धरती पर हरियाली ही हरियाली फैल गई। इसलिए देवी के इस रूप को शाकंभरी के नाम से पुकारा जाता है। देवी की कृपा से वर्षों का अकाल दूर हुआ और धरती के लोगों की भूख शांत हुई। देवी ने दुर्गमासुर को उसकी सेना के साथ यमलोक भेजकर देवताओं और ऋषि मुनियों का संताप भी हर लिया। सौ नेत्रों के कारण देवी शाकंभरी को शताक्षी भी कहा जाता है। इनकी उपासना करने से जातक को धन धान्य समृद्धि की प्राप्ति होती है और उसका जीवन सुखमय हो जाता है। पौष मास की पूर्णिमा तिथि को माँ दुर्गा ने मानव कल्याण के लिए माँ शाकंभरी का अवतार लिया। इन्हें आदि शक्ति का सौम्य रूप भी कहा जाता है। माँ शाकंभरी को प्रसन्न करने के लिए शाकंभरी नवरात्रि अथवा शाकंभरी पूर्णिमा के दिन आप इन मंत्रों का जाप करके माँ शाकंभरी को प्रसन्न कर सकते हैं। मंत्र इस प्रकार हैं। शाकंभरी नीलवर्णा नीलोत्पल विलोचना मुष्टि सिली मुखापूर्ण कमल कमल आलया। धन धान्य एवं ऐश्वर्यपूर्ण जीवन चाहते हैं तो नवरात्रि के दिनों में इन मंत्रों का 108 बार जप जरूर करें। अगर 9 दिन तक इस मंत्र का जप संभव ना हो तो शाकंभरी जयंती अर्थात शाकंभरी पूर्णिमा के दिन इनका 108 बार जप जरूर करें। शाकंभरी पूर्णिमा की पूजा विधि। पौष मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को प्रातः जल्दी उठकर दैनिक कार्यों से निवृत्त होकर स्नान आदि कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। प्रसाद के लिए मिश्री, मेवा, हलवा, पूड़ी, फल, साग सब्जियां आदि एकत्रित कर धोकर रख ले। पूजा स्थल को साफ करें, पूजन आरंभ करें। सर्वप्रथम श्री गणेश का पूजन के पश्चात शाकंभरी देवी का ध्यान करें। एक लकड़ी की चौकी लेकर उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं और माँ की प्रतिमा या तस्वीर स्थापित करें। पूजन के पहले माता के चारों ओर ताजे फल और मौसमी सब्जियां रख दें।
उन पर गंगा जल छिड़के तथा शाकंभरी माता की पूजा करें। शाकंभरी देवी की कथा चालीसा पढ़ें। पूजा के पश्चात आरती करें तथा माता से सच्चे मन से प्रार्थना करें।